हेलो एवरिवन स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉब में DAV स्कूल से सिक्षक भरती का ओफिशल नूटिस जारी हो चुका है 26 DAV स्कूल से वेकंसी है एप्लिकेशन पॉम 19 अक्तूबर 2024 से स्टार्ट है 8 नवंबर लास्ट डेट रहेगी इसमें जो है प्राइमरी टीचर, ट्रेंड, ग्रेजुट टीचर, पोस्ट ग्रेजुट टीचर में जो है लगवग सभी सब्जेक्ट में वेकंसी है जो की थमनेल में आप लोगों को दिखाई देही रहा है अधर पोस्ट की अगर हम बात करें तो एन्टीटी, काउंसलर, हेल्थ, वैलनेस टीचर, लाइब्रेरियन इनकी वेकंसी है चले देख लेते हैं ऑफिचल वेबसाइट पर चलेंगे ऑफिचल वेबसाइट पर सारी चीज़ें चेक करने वाले हैं तो ये ऑफिचल वेबसाइट पर जो है नोटिविकेशन है DAV स्कूल डेली और गुरुग्राम में जितने भी DAV स्कूल है लगवग मैं आप लोगों को बता देती हूं कि यहां से देखें आप वन नमबर से लेकर 22 नमबर तक यह सभी डैली में स्कूल है यहां पर वेकंसी जारी की गई है उसके बाद गुरुग्राम में चार स्कूल है DAV पॉब्लिक स्कूल सेक्टर 14 में और RRGS DAV पॉब्लिक स्कूल हैली वंडी पटोडी डिस्टिक गुरुग् में DAV पॉब्लिक स्कूल यह भी गुरुग्राम में है और लास्ट रटी सी केंपस में है ठीक है तो इसमें जो है आविदन करने के लिए क्या प्रोसेस रहता है कौन-कौन से सब्जेक्ट में वेकंसी जारी की गई है वो हम देख लेते हैं सब भी राज्यों के सब्सक्राइब जारी होगी चाहिए वह राजिस्थान हो उतरप्रदेश हो माध्यप्रदेश हो चतिसगर हो बिहार हो DAV स्कूल जो है वो सब भी जगे है ठीक है फिलाल जैसे-जैसे वेकंसी जारी होती जाएगी आप लोगों को सुचित किया जाएगा वीडियो के मात्यम से DAV स्कूल देली एंड गुरु ग्राम एप्लिकेशन आर इन्वाइटीट फ्रॉम 19 अक्टूबर 2024 टू 8 नवंबर 2024 तक चलेंगे ठीक है यहां पर जो है रेगुलर और कॉंट्रेक्ट चोल बेस पर जो है वेकंसी आती है तो इसमें जो है पीजी टी में हिंदी इंग्लिस Physics, Chemistry, Biology, Mathematics, Computer Science, Commerce, Economics, History, Political Science, Sociology, Geography, Psychology, Home Science, Physical Education टीचर की वेकंसी है ट्रेंड ग्राजवेट टीचर में इंग्लिस, हिंदी, संस्कृत, Mathematics, Science, Social Science, Computer Science, Art and Craft, Painting, Sculpture, Music, Dance, Physical Education प्रामरी टीचर में हिंदी, इंग्लिस, संस्कृत, Mathematics, Science, Social Science, Computer Science, Painting and Art, Music, Dance and Physical Education Other Post की बात करें तो Nursery Teacher, Counselor and Health Wellness Teacher और Librarian में Grade 1st और Grade 2nd में Ministry Post के अंतरगा जो है LDC Accounts की, LDC Administration की और UDC Assistant की, Receptionist की और Library Assistant की वेकंसी है ठीक है और कितने जो है स्कूल है मैंने आपको बता दिया है Delhi में और आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने नजदी की या फिर आप अधर स्टेट में जॉप करने की एच्छोग है क्योंकि यहां से पर्मानेंट और कॉंटाक्ट बेस पर जो है वो टीचर रखे जाते हैं कैसे अप्लाइ करना है तो हाव टू अप्लाइए अप्लिकेशन फॉर्म कैन बी डाउंडोडीड फॉम एनी फॉलाइंग वेबसाइट किसी भी ऑफिशल वेबसाइट पर जाकर जो है आप लोग अप्लिकेशन फॉर्म डाउंडोड कर सकते हैं ऑफिशल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को नीचे दिख जाएगा यहां बर ठीक है और यहां पर कॉंटेक्ट नंबर भी दिया गया है इमेल एड्रस भी दिया गया है तो आप लोगों को जो यह पांच कलेक्शन सेंटर के कंप्लीट जो है एड्रस दिये गए है इनकी ओफिशल वेबसाइट भी दी गई है बस गूगल पर आपको सर्च करना है और यहां से जो है आप लोग अप्लिकेशन फॉर्म डाउंडोड कर सकते हैं नेक्स्ट कि अफिया दो टर मेंनुलिटर कॉस्ट टाउंडड है और आप लोगों को उसी पर जाखर जिसका ओफिशल वेबसाइट जैसे की नौर्थ दीहलिए महं कलेक्शन सेंटर है तो इसका ओफिशल वेबसाइट पर आप जो है गोगल पे सर्च कर लेंगे और यहां से आप्लिक पर यहां पर जब आप जाएंगे तो 300 रूपीज जो है यहां पर चार्ज लगेगा एप्लिकेशन फीस आप कह सकते हैं सेलेक्शन कैसे रहेगा तो सेलेक्शन जो है यहां पर इंग्लिस और कम्प्यूटर जो है वह ओने चाहिए seated या आपके राज्य का TET आपका qualify होना चाहिए TCT और PRT की post के लिए minimum 50% marks आपके graduation में, post graduation में होने चाहिए maximum age 35 year है important instructions में इन्होंने लिखा है candidate can apply for one post only a CBT exam for multiple post may fall on same date अभी जो है आप form apply करेंगे तो उसके बाद जो है return test होगा CBT exam होगा computer based test होगा ठीक है जो भी eligible candidate होगे तो उनको जो है बुलाया जाएगा interview के लिए demo class के लिए बुलाया जाएगा या interview के लिए बुलाया जाएगा जो भी selected candidate होगे बस यह जो है selection process रहेगा salary जो आपको पता ही है salary काफी अच्छी जो है यहाँ पर दी जाती है जैसे की DPS की salary रहती है और यहाँ पर भी salary इसी तरीकी से रहती है और यहाँ पर जो है जो selection permanent भी हो जाते हैं और contract base पर भी जो है teachers यहाँ पर रखे जाते हैं ठीक है तो यह पूरा process मैंने आप लोगों को बता दिया vacancy जो है वो हर राज्य से जारी होगी यहाँ पर फिलाल जो है वो डेली के जितने school है और DAV school और गुरुग्राम के इन सब भी की जो है vacancy का notification आ चुका है आगे और भी राज्य की vacancy का notification आएगा DAV school से बिल्कुल आप लोगों को बताया जाएगा यहाँ से permanent vacancy बिल्कुल सारी की जाती है Thank you